डाक जीवन बीमा, ग्रामीण डाक जीवन बीमा का प्रीमियम जमा करना हुआ और भी आसान। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि घर बैठे कैसे आप ऑनलाइन आईपीबी मोबाइल का यूज करके अपने डाक जीवन बीमा का प्रीमियम और ग्रामीण डाक जीवन बीमा का प्रीमियम जमा कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, कस्टमर की काफ़ी ज़्यादा डिमांड आने के बाद डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने आखिरकार ऑनलाइन प्रीमियम जमा करने का एक सरल तरीका अपने कस्टमरों के लिए लॉन्च कर दिया है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। सबसे पहले अगर आपका खाता इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक में नहीं है तो किसी भी पोस्ट ऑफिस में जाके इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट एक ओपन करवा लेंगे, जिससे कि आप घर बैठे पीलाई का प्रीमियम, आरपीएलआई का प्रीमियम जो है जमा कर सकते हैं। अब आपको पोस्ट ऑफिस में लाइन लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपने अपना अकाउंट ओपन करवा रखा है तो प्ले स्टोर से आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है आईपीबी मोबाइल ऐप। आप मेरे मोबाइल के स्क्रीन पर आईपीबी मोबाइल ऐप देख पा रहे होंगे। चलिए सबसे पहले उसको ओपन कर लेते हैं। ठीक है, ओपन करने में आ, सबसे पहला इंटरफेस आएगा। जब आप पहली बार ओपन करेंगे तो आपको रजिस्टर्ड करना पड़ेगा। ठीक है, जब आप उसके बाद आ, ओपन करेंगे तो आपको एम पिन डाल के अपना जो आईपीबी मोबाइल ऐप है उसे वो ओपन कर लेते हैं। ठीक है, चलिए मैंने अपना एम पिन डाल दिया है। अभी थोड़ा सा टाइम ले रहा है और आईपीबी मोबाइल ऐप जो है वो ओपन हो रहा है। देखिए डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने अभी अभी जो अपना आईपीबी मोबाइल ऐप है उसे काफी ज्यादा अपडेट कर दिया है। आपको इंटरफेस जो है काफी शानदार देखने को मिलेगा। और यहां पे आप नीचे स्लाइड करेंगे, देखिएगा आप नीचे स्लाइड करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है पोस्ट ऑफिस सर्विस। ठीक है, माई सर्विस में आपको पे बिल, पे बिल के बगल में पोस्ट ऑफिस सर्विस का ऑप्शन दिया गया है, इसी पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस पर, इस पर आप क्लिक करते हैं, पोस्ट ऑफिस की जो सेवाएं हैं जैसे पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट है, ठीक है, उसमें जमा करना चाहते हैं उसमें भी जमा कर सकते हैं। पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस में डिपॉजिट कर सकते हैं, रिकरिंग डिपॉजिट में, रिकरिंग डिपॉजिट अकाउंट में उसमें भी जमा कर सकते हैं, पीपीएफ में, सुकन्या में, या फिर अगर आपने लोन ले रखा, लोन ले रखा है आरडी अकाउंट में तो उसको भी डिपॉजिट कर सकते हैं। तो हमने कहा कि इस वीडियो में हम आपको डाक जीवन बीमा और ग्रामीण डाक जीवन बीमा में प्रीमियम जो है जमा करना सिखा रहे हैं। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस के ऑप्शन में। ठीक है, हमें यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रहा है, pay premium, transaction history, standing instruction, my policy. हमको जो है प्रीमियम जमा करना है तो सबसे पहले हम क्लिक करेंगे किसमें, पे प्रीमियम में। ठीक है, यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन बता रहा है, इसको आपको कुछ नहीं करना है, यस कर देना है। यस करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है। पहला ऑप्शन है पॉलिसी नंबर का, दूसरा ऑप्शन है डेट ऑफ बर्थ का। सबसे पहले हम यहाँ पे पॉलिसी नंबर नोट डाउन करते हैं। ठीक है, पॉलिसी नंबर मैं इंटर कर रहा हूं। उसके बाद हमको डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, कस्टमर का डेट ऑफ बर्थ क्या है। ठीक है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेते हैं।
अच्छा लग रहा है फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को पता चल सके कि अभी जो है आपको पोस्ट ऑफिस में लाइन लगाने का ज़रूरत नहीं है, घर बैठे जो है अपना प्रीमियम जमा कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स देख रहे हैं पूरा डिटेल आ चुका है, पॉलिसी नंबर यहाँ पे बता दिया, प्रोडक्ट नेम बता दिया, आ, जो फ्रीक्वेंसी है आप मंथली जमा कर रहे हैं, ठीक है। ये प्रीमियम जो है एक जून से लेके तीस जून के बीच में आ, जमा हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट मंथ का जमा कर रहे हैं, मई का पहले ही जमा कर दिया है हमने, है ना, एडवांस में जमा कर रहे हैं। कंटिन्यू में क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद इसमें जो है टोटल एक हज़ार पचपन रुपये आ रहा है। आपको कंफर्म में क्लिक करना है और आपको उसके बाद एम पिन जो है आपको डालना है जो आपने एम पिन बनाया था और कंफर्म कर देना है। आपने कंफर्म किया, आपका प्रीमियम जो है पे हो चुका है। दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इंडिया पोस्ट रिलेटेड तमाम जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thank you guys, thanks for watching this video.